तो कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी के मेरे इस चैनल पे। और मैं आप सभी को बता दूं, जैसे मैंने बताया था कि इस चैनल पे आप सभी को स्टेट वाइज या कॉलेज वाइज आप सभी को इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को counselling के रिलेटेड भी टाइम टू टाइम यहाँ भी आप सभी को अपडेट्स मिलता रहेगा। शुरू करते हैं फ्रेंड। आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं उत्तर प्रदेश के कट ऑफ के बारे में कि इस बार उत्तर प्रदेश का कट ऑफ क्या रहने वाला है। और ये मैं कंपेयर करूंगा पिछले साल 2019 में जो कट ऑफ गया था, फर्स्ट राउंड counselling हुआ था, उससे मैं कंपेयर करूंगा, क्योंकि उससे कंपेयर करने पे एग्जैक्ट एक अनुमान लग जाता है। आ, तो इसके बारे में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। शुरू करते हैं। आ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि उत्तर प्रदेश में 2019 में फर्स्ट राउंड में कितना कट ऑफ गया था सभी कैटेगरी के लिए। तो यहाँ पे देखिए, मैंने कैटेगरी वाइज बहुत सारे कैटेगरी हैं उत्तर प्रदेश में, तो मैंने सबका शॉर्ट फॉर्म और सबका डिटेल में बता दिया आप सभी को। तो शुरू करते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले बात करते हैं अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए। तो फर्स्ट राउंड 2019 का एक कट ऑफ लिस्ट है। तो यहाँ पे देखें, यू आर ओ पी के लिए, ओपन कैटेगरी के लिए यहाँ पे लिखा गया 582 मार्क्स पे सिलेक्शन हुआ है और जिसका रैंक NEET रैंक 12,429 है। यू आर जी एल के लिए यानी गर्ल्स के लिए 582 मार्क्स। यू आर एन सी के लिए, एन सी का फुल फॉर्म मैंने यहाँ पे लिख रखा है, यहाँ पे पढ़े क्या लिखा गया है। नेशनल कैडेट के लिए बहुत सारे कैटेगरी यहाँ पे 486 मार्क्स पे सिलेक्शन हुआ है, जिसका NEET रैंक है 57,625। आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। यू आर फ्रीडम फाइटर के लिए 338 पे सिलेक्शन हुआ है। You are ex serviceman के लिए यहाँ पे ई एक्स का फुल फॉर्म मैंने लिख डाला है, आ, यहाँ पे एक्स आर्मी मैन के लिए, ठीक है, और यहाँ पे 568 मार्क्स। और यू आर फिजिकली हैंडीकेप के लिए 180 मार्क्स पे सिलेक्शन हुआ है, जिसका NEET रैंक है five lakhs twenty four thousand two hundred zero three. अब बात करते हैं बीसी के लिए, बैकवर्ड क्लास के लिए। तो यहाँ पे आपके सामने सभी कैटेगरी के लिए कट ऑफ लिस्ट है, सभी अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पे अच्छे से देख लें। 579, 578, 501, 311, 577 और 100 मार्क्स पर सिलेक्शन हुआ है सभी कैटेगरी में आपके सामने है। मैंने इस लिस्ट को अपने टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर दिया, जैसे आप सभी को पता है टेलीग्राम ग्रुप स्मार्ट नौकरी, ठीक है, ये भी मेरा ही है। यहाँ पे इस चैनल पे आप सभी को सिर्फ कॉलेज वाइज इंफॉर्मेशन मिलेगा। यहाँ पे देखिए एससी कैटेगरी के लिए, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए, तो इसका भी मैंने सभी का कट ऑफ आप सभी को बता दिया है, अच्छे से वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। और यहाँ पे देखें शेड्यूल्ड ट्राइब, यहाँ भी मैंने इनके लिए बता दिया है।
तो वीडियो को पॉज करके इसको अच्छे से देख लें। अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए तो इसका भी सभी कैटेगरी वाइज मैंने यहाँ पे लिस्टिंग कर दिया है, NEET मार्क्स पे कितने मार्क्स पे पिछले बार सिलेक्शन हुआ है और रैंक क्या था। तो मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो मैंने आपको 85% स्टेट कोटा का जो मैंने लिस्ट बताया, अब इस बार कितना कट ऑफ जा सकता है, तो मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड कि अगर जो मैंने कट ऑफ आप सभी को बताया पिछले साल का, अगर इसके अराउंड आपका मार्क्स है तो आप अपने स्टेट में 85% के लिए counselling में पार्टिसिपेट आपको जरूर करना है। या इससे भी अगर आपका कम मार्क्स है, इससे भी अगर आपका कम मार्क्स है तब भी आपको पार्टिसिपेट लेना है। शायद कॉलेज का जो सीट्स है इंक्रीज हो जाने से कट ऑफ में कुछ वेरिएशन हो सकता है, तो आपको अगर थोड़ा बहुत कम मार्क्स भी है तब भी आपको पार्टिसिपेट लेना है। और अपना अपना कैटेगरी देख ले, बहुत सारा अलग अलग कैटेगरी है उत्तर प्रदेश में। अब इससे अनुमान लग जाएगा कि इस बार कट ऑफ क्या रहने वाला है, इसी का अराउंड रहेगा, एग्जैक्ट बताना बहुत मुश्किल है। तो मैंने ये बता दिया आपको, अब इससे एक आपको एग्जैक्ट आइडिया लग जाएगा। और बहुत सारे स्टूडेंट यही बोल रहे थे कि भैया पिछले साल का आप बता दो कट ऑफ सिर्फ, तो मैंने आप सभी को बता दिया। और इससे आप देखें, और अगर आपको किसी और स्टेट के रिलेटेड जानकारी चाहिए तो मुझे मैसेज करें, मैं आप सभी को बता दूंगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, स्टेट वाइज आपको, स्टेट वाइज आपको इन्फॉर्मेशन हमेशा मिलता रहेगा।
I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। और मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड कि बहुत सारे स्टूडेंट ने पिछले वीडियो में कमेंट किया है, मैंने सबका कमेंट पढ़ा है और मैं धीरे धीरे आप सभी के कमेंट पे वीडियो बनाऊंगा और मैं आप सभी को यह रिप्लाई दे दूंगा आज, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करें कि किस स्टेट्स के कट ऑफ के बारे में आपको जानना है, और मैं धीरे धीरे आप सभी को बता दूंगा। Thanks for watching video.